कि अब लुए और आप सभी का आपका अपना चल्ल मैच वजिम बहुत स्वागत करता हूं आज की विदिए में देखने वारे हैं टूर्थ क्लास का मैच में डिफ्रेंशियेशन यान की इन इन क्यों समने का है कैलकुलस और कॉलकरस में चेप्टर कौन सा है सब्सक्राइब और अब देख और पहले देखे आए उसको पहले देखे उसको बाद यहां देखे तब आपको बहुत एससरा समझ में आएगा उमिद करते हैं कि आप विडियो को उवार से देखे होंगे तो हम लोग यहां पर इसको चालू करते हैं और देखते हैं इसको देखते हैं हम लोग इस एक साइस के दो को पिछले वाल लेक्षाल में हम लोग कर चुके हैं और यहां से लोग देखना है क्या क्या है यहां देखिए जो कोशन में थ्री है वह है log x का power cos x log x का power cos x और दियान देजिद्ट सब्सक्राइब क्या करते हैं तो इसको रोग मानते हैं y यानि कि solution में लिखते हैं और लिखते हैं कि let y equal to log x का power cos x log x का power cos x और आप देखने हैं यहां कि यह variable x और यहां पर भी क्या विखते हैं तो सबसे पर इसको और वाई दिया है तो ठीक है नहीं दिया है तो आई जो माल लेंगे और फिर दों तौरफ log लेंगे दोन तरफ लोग लेंगे अलोक अपर नाइज करेंगे उसके इसको लोग डिपरेंसी एट करेंगे अगर जाये तो यह को एकवल टू किदर हो लोग एकसका पावर कॉसेक्स अब यहाँ पर फर्मुला होता है कौन सा ध्यान देजिए हैं पर फर्मुला होता है log a का पाउर b तो पाउर के होता है बाहर आजाता है तो b log a पाउर बाहर आगया तो यहाँ पर भी यह फर्मुला यूज कीजिए तो जब फर्मुला यूज करेंगे तो यहाँ क्या हो जा गई है यह तो रहेगा ही log y equal to यह power है तो power बाहर आ जाएगा तो cos x into log of log x सिल्फाई कर दिए आप क्या करते हैं सुनो differentiate तो लिखते हैं differentiate with respect to x क्या लेखेंगे differentiate with respect to x तो यहाँ क्या हो जाएगा जिसका differentiation उसके साथ d लगा करके उपर और जिसके respect में उसके साथ d लगा करके नीचे तो dx नीचे यहाँ पर भी differentiation अब किसका by dx तो यहाँ हम लोग differentiation जो करना है वह है cos x into log of log x आपको भी फर्मुला याद है तो आपको भी समझ में आ रहा होगा d log x divided by dx देखिए यहाँ पर x है तो यहाँ पर भी x है तो इसका फर्मुला क्या होता है 1 by x पिर यहाँ पर भी x आ गया ऐसे ही यहाँ देखिए तो यहाँ पर क्या है यह y है यहाँ y है नहीं है तो फ़र्ण सेट करना पड़ेगा फिर यहाँ पर कौन सा फर्मला यूज होगा तो यहाँ पर फर्मला यूज होगा फर्मुला सेट करते हैं तो कैसे सेट करेंगे यहां देखिए यहां इक आपड़ेगा दी लॉग वाई दिवाइड़ बाई दी वाई यहां से देख सकते हैं यहां से और फिर जो नीचे आए से उपर जाएगा तो दी वाई उपर जाएगा और बटाम जो डी एक पार किये और इसका दिप्रेंसिएशन तो दी डी चलिएशन यप को बाहर किये और यो का डिप्रेंसिएशन यहां पर भी को सेच को differentiation करेंगे सही है अब यह बताइए कि अब भी यहाँ फ्रमुला सेट करना पड़ेगा क्यों सेट नहीं है क्यों कि अगे अगर भी इसको देखेंगे तो यहाँ एक से तो यहाँ पर भी एक्स है तो यहाँ पर log X तो यहाँ भी क्या न चाहिए दिख आने कैसे आएगा यहां तो okay यहां वाय य उसको कि एक और यहां पर किया है को सबस्केर करते हैं तो कैसे डी लॉग अप लोग x यहां लोग x है तो बटा में क्या आएगा डी लोग x आएगा फिर जो नीचे है सब उपर जाएगा तो डी लोग x वाई dx प्लस यहां से यहां से लोग ऑप लोग इक्स तो बहार ही रहेगा और कोस्क्रिक्स करा fireल यह रहेगा और कोस्रेंसीएश्र का पर्मले क्या होता है, minus sin x हो गया ऐसा है यहां सी यह अब यहां क्या हो जाएगा 1 by y dy by dx equal to cos x into और धेहां दिगेशनेट्स, फ्रमले क्या होता, log x का differentiation 1 by x, तो यहां पर x का स्थन पर क्या है log x है, तो यह क्या जाएगा, 1 by log x और यहाँ क्या हो जाएगा 1 by x minus यह sin x पहले लिखे देते हैं into log of यह क्या हो जाएगा log x हो जाएगा ऐसे तो therefore dy by dx कितना हो जाएगा यहाँ से तो dy by dx हो जाएगा cos x divided by x into log x देखा हैं यह multiply कर दिये हैं पर minus sin x into log of log x हो जाएगा यहाँ से और इस पूरा में यह y जाएगा क्या करेगा multiply करेगा ठीक है अब इस y के भेलू यहाँ से लोग पूट कर देते हैं तो क्या हो जाएगा dy by dx एकोल तू dy by dx एकोल टू log of log x का पोलपावड cos x है और यहां देखिए यह क्या हो जागा cause x divided by x into log x minus sin x into log of log x and this is our answer तो यह रहा question number 3 आप देखते है question number 4 तो पर इसको में क्या करते हैं? मिटाते हैं अगर आपको इसको समझने में दिकत हो रहा हो तो आप इसको जैसे जैसे हम समझा रहा हैं वैसे वैसे आप इसको copy पर भी बनाएं आपको समझने में कोई दिकत नहीं होगा तो यह रहा question number 3 अब हम लो बढ़ते हैं question number 4 की ओर तो देखिए जो question number 4 है वह है 4 number question है x का power x x का power x minus 2 का power sin x 2 का power sin x यह रहा question number 4 तो सबसे परले क्या लिखते हैं लेट y equal to x का power x minus 2 का power sin x 2 का power sin x यहाँ पर variable power variable आया देखने हैं variable power variable तो क्या यहाँ आप अला क्यूश करेंगे बिल्गूर सही समझा क्या आप यह लोग नहीं करेंगे क्यों नहीं करेंगे क्योंकि आपको इस लोगनित्मिक डिफ्रेंसियर्शन के शुरूवाले लेक्शर में फर्स्ट और सेकर्ड में बताया गया था क्या बदाया था कि वेरियेबल का power वेरियेबल हो और उसके साथ उसके साथ प्लस में या माइनस में को दूसरा टर्म हो त तो कैसे बनाते हैं तो दोनों को अलग अलग कुछ मान लेते हैं क्या करते हैं मान लेते हैं तो मानने के यह क्या है यू और यह क्या है भी तो यह अपने लिखे पहले क्या लिखते हैं लेट या पूट लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं पूट एक्स पावर एक्स इक्स इ यहां पर यू रख देंगे और यहां पर भी तो यू माइनस भी अब लिखेंगे differentiate with respect to x और यह हो जाएगा dy by dx equal to du by dx क्योंको माइनस से दोनों को लग लग माइनस dv by dx और इसको मानते हैं फस्ट अब ध्यान देखेंगे श्टेंट्स इसके साथ प्लस में हो या फिर माइनस में तो क्या करेंगे हम लोग उसमें एक को u मानेंगे और एक को भी मानेंगे फिर उसमें put कर देंगे y equal to तो यह आगया उसको differentiate कर देंगे अब यह आजाएगा जो आगए उसको क्या मानेंगे question first जो माने हैं वहां से यानि इससे क्या किजिए du by dx निका लिए और जो भी मानें वहां से dv by dx निका लिए और उस दोनों का value इसमें put कर देंगे और इस दोनों का value कैसे निकालेंगे यह आपको बहुत ऐसा से समझ में आता है कि यह पले पड़े हुए देख लिजिए यहां क्या है कि since u equal to x power x ऐसे हैं तो अब यह क्या होगे variable पार variable और इसमें कोई भी दूसरा टर्म प्लस या माइनस में नहीं है तो डिरेक्ट लोगरिथ्मिक डिप्रेसर उसने यूज कर सकते हैं कैसे तो लिखते हैं कि हम लोग टेकिंग लग अन बोद साइड लिखते हैं if u equal to log और ये हो जाएगा एक्स का पावर एक्स फीर formula होता है लग a का पावर b equal to पावर को बाहर और यह log a तो यहां पर हो जाएगा log u equal पावर को बाहर यान एक्स को बाहर इंटो log x क्यों ये x बाहर आजाएगा तो क्या बचएगा यहां हो जाएगा, दी लॉग यू डिभाइद बाई, दी एक्स इक्वाल टू, इसका डिफरेंशियेशन, तो डिफरेंशियेशन आप एक्स इन्टू लॉग एक्स डिभाइदे जिस्ट्ने Exodus क्या यहां फूर्मला सिट है, तो फूर्मला सिट नहीं है, क्यों? से लिए कि आपको फर्मूला याद है यह d log x by dx यहाँ पर x है तो यहाँ पर bx है तो क्या होता है इसका फर्मूला? 1 by x तो यहाँ पर क्या है? यह u है तो बस्य दि क्या आना चै EndEdद है? यू आना चैए तो यह d log u divided by du into du by dx सभी है यहां से क्या आएगा यह यू इंटु भी फर्मल क्या होता है देख लिए यहां से होता है यू इंटु भी का डिफ्रेंसियेशन क्या होता है तो यू को बाहर भी का डिफ्रेंसियेशन प्लस भी को बाहर और यह यू का डिफ्रेंसियेशन फर्म आप कोश्य से याद है तो क्या हो जागे यहां से देख लिजिए यहां से हो जागा यह x को बाहर दुनों मेंसे किसी एक को बाहर कर देंगे तो x को बाहर कर दिए log x का differentiation तो d log x divided by dx प्लस अब दूसरे को याने log x को बाहर और यह dx भाई dx सब्सक्राइब यहां से यह फर्मिला इस कर दिजिए 1 by x है तो यहां पर क्या हो जागा 1 by u into du by dx equal to यहां पर क्या है x into log x का differentiation 1 by x plus log x into इसका भीलू कितना 1 यह x और x कट जाएगा तो यहां से क्या आएगा आप इसको देख लिजिए सबसे पर इसको हम लोग क्या करते हैं इसको हम लोग मिटा देते हैं तो जैसे ही इसको हम लिखेंगे क्या आएगा यह du by dx या 1 by u और यह du by dx equal to कितना तो देखिए यह तो कोट के वन आ गया है यहां से प्लस यहां पर क्या बच्छा लोग x यहां पर बच्छा लोग x तो देयर फोर du by dx कितना तो du by dx यह यू जा कितर मुल्टिप्लाई करें करें तो u into one plus log x और इस तरीके से du by dx का जो भेलू आ गया वह u का भेलू यहां से रख देते हैं x power x into one plus log x तो यह किसके भेलू आया यह भेलू आया du by dx का अब किसके दिलू चाहिए db by dx का तो तो इससे निकलेगा भी से इन कहा गया यहां है भी तो लिखते हैं end एक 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 ओल टोटकितना है तो टुटा पार सा इनक्सटो एक यह विलेवल पार रहा है देख लिज है यह तो आप एक फर्मुला पढ़े इंक्स परंुला आपको मैं यहां लिख दे रहा हूं देख लिजिए फबला पढ़े हैं यह लिख दे यहां लिख देते हैं आप इसको color change कर देते हैं ताक यह को समाज में आ जाएगा d a power x divided by dx तो में क्या होता है a power x into log a जा एक constant है तो दिखिए जो power में है वहीं बटा में आया है तो यहां पर इसे ही solve करेंगे इसको तो लिखते हैं पहले differentiate with respect to x और यह हो जाएगा d u by dx equal to d 2 power sin x divided by कितना dx पहला हम उसको formula के फर्मे लिखें कि और यह किस्टे बढ़ा है अब इसको क्या करना फर्मुला पस set करना है तो कैसे set करेंगे यह sorry यह कितना है यह भी है देख लिए यहां से क्या भी है तो यहां पर क्या रहे है यह भी रहेगा तो यह d by dx एकॉल तो कितना गया यहां देख लिए तो यह हो जागा d 2 power sin x divided by कितना तो जो पावर में बटा में आएगा d sin x into d sin x और बटा कितना dx तो समझ रहे है अब यह बतागे यहां फर्मुला यह स्ट किया जाए तो फर्मुला क्या होता है यह पावर x इने 2 power sin x into log a तो log और a के अस्तन पर कितना है तो 2 है तो log 2 into sin x का फर्मुला क्या होता है यह तो डिक्रेंसेशन का फर्मुला आपको याद होगा बिल्गुल सही है क्या कॉस x तो क्या आगे इस तरीके से जो db by dx का भेलू आया यह आया लॉग 2 into 2 power sin x into कितना cos 6 तो ध्यान देगे स्टेंस जो यह आपका आया था कितना dv by dx मैंना dv by dx तो यहां से इसको फर्स्ट माले थे जो dv by dx के भेलू आया उसको माले कितना सेकेंड और जो dv by dx के भेलू आया उसको क्या माले यह थर्ड क्या माली इसके बाद कि फ्रम फोस्ट सेकेंड इन्थर्ट इतना लिखने के बाद इसके नीचे इसके नीचे कैसे नीच machines के यह आएगा देख लिजी कैसे लिखेंगे फ्रॉम फ्रस्ट सेकेंड एंड थर्ड फ्रम फ्रस्ट एंड थर्ड और यह ओजा गहीं यह दीवाई बयाई डिएक्स एक्वल टू क्या था डिवाई डिएक्स तो डिवाई डिएक्स कभी यहां से x power x into 1 plus log x minus d by dx और वो यहां से यह क्या है log 2 into 2 power sin x into cos x and this is our answer तो यह रहा exercise 5.5 का question number 4 तो उमीद करते हैं कि यह विडियो बहुत ही अच्छा लगाओगा और विडियो अच्छा लगाओगा तो विडियो को लाइक करें और चैनल पने ही तो चैनल को सबस्ट्राइब करना न भूले और बेल आइकन अवासे प्रेस कर ले कि जो भी वीडियो अप्लोड कीज़े आपको सबसे भले मिल सके थाइंक्यो सो मच फ़लवाशनी वीडियो कीप शेरिंग वीडियो फ्रेंड्स एन अधर्स